Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग exercise 8d का ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर ये भले आपको थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है, लेकिन अगर आपने क्वेश्चन नंबर 1 2 भी अगर सॉल्व किया हुआ है ना, यानी अगर आप बेसिक सॉल्व करना जानते हो तो बड़ा होने से कोई दिक्कत नहीं है, वो भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। जैसे बचपन में आपने टू प्लस टू जब एक बार सीख लिया कि टू प्लस टू फोर होता है, तो two hundred plus two hundred भी तो फोर हंड्रेड आपने बता दिया ना, क्योंकि वो बड़ा भले नंबर है लेकिन अब आपको प्लस समझ में आ गया है। सेम उसी तरीके से है, जब आप छोटा वाला क्वेश्चन अगर आपने वीडियो देखा होगा वन से लेकर के उधर जो मेरा सिक्स सेवन तक जो मैंने बनाया है, तो ये भी आपसे आसानी से सॉल्व हो जाएगा। आइए मैं आपको इसको कॉपी में सॉल्व करना सिखाता हूँ। तो देखो ये हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको स्क्वायर ब्रैकेट भी दिया हुआ है सबसे बड़ा वाला, उसके बाद मीडियम वाला ब्रैकेट जिसे करली ब्रैकेट बोलते हैं वो भी दिया हुआ है, और स्मॉल ब्रैकेट भी दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे अंदर वाला जो ब्रैकेट है स्मॉल ब्रैकेट उसको ओपन करेंगे। इधर भी हमारे पास स्मॉल ब्रैकेट है, लेकिन इससे अभी सॉल्व तो यहाँ पर कुछ हो नहीं रहा है, इसको ओपन करने से भी कोई फायदा नहीं है। अगर आप कर भी दोगे तो कोई दिक्कत नहीं, कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो। लेकिन इधर हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप पहले स्मॉल ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर करली ब्रैकेट को हटाएंगे, और उसके बाद फिर हम लोग पूरे का पूरा सॉल्व करेंगे, यानी कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जितना है सबको सॉल्व करेंगे। ये बाहर में एक थ्री भी दिया हुआ है तो इसको एज it is अभी उतार दो, माइनस की साइन उतार दो, स्क्वायर ब्रैकेट उतारो, एक्स उतार दो, minus curly bracket two Y. अब उसके बाद यहाँ पर देखो अब हम लोग सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हम लोग ये ब्रैकेट हटाने वाले हैं और बाहर में माइनस की साइन है, तो माइनस और प्लस हो जाएगा हमारा माइनस फाइव एक्स, उसके बाद minus plus minus y, minus और माइनस प्लस का थ्री, इस तरीके से। उसके बाद ये हमारा टू एक्स स्क्वायर जो है उसको एज it is उतार दो। अब यहाँ पर करली ब्रैकेट लगाओ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कुछ सॉल्व हो रहा है क्या, आपको कुछ सॉल्व होता दिख रहा है? यहाँ पर ये वाई है और ये वाई है, बस यही दोनों आपस में सॉल्व होंगे। ये तो एक्स है और ये एक्स का स्क्वायर है, तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो ये सॉल्व नहीं होगा। उसके बाद अब इधर हमारे पास है माइनस, अच्छा इसको भी हम लोग चलो ब्रैकेट हटा ही लेते हैं, स्मॉल ब्रैकेट इसमें अगर हमने हटा दिया तो यहाँ का भी हटा देते हैं। यहाँ पर हमारे पास देखो माइनस की साइन है, तो वही हो जाएगा माइनस और प्लस माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस में थ्री वाई, ठीक। अब स्क्वायर ब्रैकेट लगा दो। अब यहाँ पर हम लोग पहले तो सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा थ्री माइनस में ये हो गया एक्स, ठीक है। उसके बाद माइनस की साइन है ना, तो इसको भी थोड़ा सा रहने दो, पहले अपन थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं इसको, उसके बाद ये ब्रैकेट को हटाएंगे। यहाँ पर करली ब्रैकेट के अंदर देखो टू आई है और ये माइनस वाई है, तो ये प्लस है और ये माइनस है, टू में से वन को माइनस कर दो क्योंकि प्लस और माइनस माइनस होता है, तो टू में से वन वाई को माइनस करेंगे तो वन वाई बचेगा, तो वन के जगह में डायरेक्ट उसको वाई लिखा जाता है। जैसे देखो यहाँ पर वाई को वाई लिखा गया था ना, लेकिन एक्चुअल में ये वन वाई रहता है, ठीक है। तो ये हमारा टू वाई में से वन वाई माइनस हुआ तो वन वाई आ गया। उसके बाद ये माइनस में फाइव एक्स है, प्लस में थ्री बच गया, प्लस में टू एक्स स्क्वायर बच गया, करली ब्रैकेट लगा लो, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री वाई और ये स्क्वायर ब्रैकेट हमारा, ठीक है। बस उतारने ही में टाइम लगता है, बाकी सॉल्व बहुत आसानी से हो गया। देखो यहाँ पर ये अब हमारा ये जो हमारा एक्स है इसको भी यहाँ तक रहने दो। अब हम लोग हटाएंगे ये करली ब्रैकेट को, तो यहाँ पर देखो माइनस की साइन फिर से है, तो माइनस और प्लस माइनस वाई हो जाएगा, minus minus plus five x हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस थ्री, ये भी हमारा जो प्लस वाला है वो माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। सिंपली जितने भी नंबर्स होते हैं ना, जितने भी टर्म्स होते हैं, सभी का साइन आपस में चेंज हो जाता है। माइनस वाले सभी प्लस हो जाएंगे, प्लस वाले सभी माइनस हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद इधर हमारे पास माइनस एक्स स्क्वायर है ही और प्लस में थ्री वाई है। अब देखो आपको बहुत सारे लाइक टर्म मिल जाएंगे। देखो यहाँ पर ये मेरा एक्स है और यहाँ पर भी एक्स आ गया, तो ये दोनों आपस में सॉल्व होगा। ये वाई है, यहाँ भी वाई है, तो ये भी सॉल्व होगा, ठीक है। एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर सॉल्व होंगे, नंबर केवल एक ही है तो इसको भी रहने दो, ठीक है। ये हमारा थ्री हो गया, माइनस की साइन लगा के ये भी पहले सॉल्व कर लो, जब सॉल्व हो जाएगा उसके बाद ब्रैकेट ओपन करना। तो देखो ये एक्स है, आप चाहो तो इकट्ठा भी कर सकते हो, लाइक टर्म को एक साथ लिख सकते हो, ताकि अगर आपको कंफ्यूजन होता है दूर दूर में सॉल्व करने में तो एक साथ लिख लेना। बाकी मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है तो मैं डायरेक्ट सॉल्व कर दे रहा हूँ। ये भी प्लस में और ये भी प्लस में है, तो फाइव एक्स और वन एक्स हो जाएगा हमारा सिक्स एक्स। उसके बाद देखो ये वाई है और ये वाई है, माइनस और प्लस माइनस, थ्री में से वन माइनस हुआ तो टू वाई आ जाएगा, लेकिन बड़े नंबर में प्लस की साइन है तो साइन प्लस की लगेगी, ये ध्यान रखना। एक्स वाला हो गया, वाई वाला हो गया, है ना। अब ये माइनस थ्री को उतार देता हूँ मैं ऐसी, और एक्स के स्क्वायर वाला को सॉल्व कर लेते हैं। तो दोनों है माइनस माइनस में, तो आपस में ऐड हो जाएंगे, टू और वन मिलकर के हमारा थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन बड़े नंबर में है माइनस की साइन, तो साइन माइनस की लग जाएगी। अब ब्रैकेट को ऐसे क्लोज करो और इस वाले स्टेप में ब्रैकेट को ओपन कर लो, तो ये हो गया थ्री। यहाँ देखो फिर से माइनस है तो वही चीज़ हो जाएगा, minus plus minus six x हो जाएगा, ये प्लस वाला माइनस टू वाई हो जाएगा, माइनस वाला प्लस थ्री बन जाएगा और माइनस वाला प्लस थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इस तरीके से, चूंकि बाहर माइनस की साइन थी तो वही चीज़ मैंने किया, minus plus minus minus plus minus, फिर माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो वही काम आपको करना है। अब यहाँ पर हमारा क्या क्या सॉल्व हो रहा है, तो देखो यहाँ पर हमारा केवल अब नंबर सॉल्व हो रहा है, तो हम लोग नंबर को सॉल्व कर लेते हैं। थ्री और थ्री हो जाएगा हमारा सिक्स, ठीक है, क्योंकि दोनों प्लस में है, इसके भी लेफ्ट में कोई साइन नहीं प्लस का है, और ये इसके लेफ्ट में तो प्लस पहले से लिखा हुआ है, तो थ्री थ्री सिक्स हो गया, ये माइनस में सिक्स एक्स माइनस में टू वाई और माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर। ये हो गया आपका फाइनल आंसर। अगर आपके बुक में आगे पीछे करके भी दिया होगा तो यही आंसर दिया होगा। थ्री एक्स हो सकता है थ्री एक्स स्क्वायर को आगे कर दिया हो, कुछ नंबर को पीछे कर दिया हो, या हो सकता है यहाँ से कॉमनली से कॉमन तो नहीं मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर टू भी है ना, तो थ्री थ्री अगर सब में रहता तो हो सकता था कॉमन मिल जाए, लेकिन कुछ कॉमन नहीं मिल रहा। तो यही इसका मेरे हिसाब से फाइनल आंसर होना चाहिए। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन हैं उनको भी मैं आपको इसी तरीके से बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching. अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया था, गलत शायद आप लोगों ने नोटिस भी किया होगा कि माइनस और माइनस मेरा यहाँ पर प्लस होना चाहिए था, लेकिन मैंने उसको माइनस ही लिख दिया, तो ये सुधार लेते हैं। ये हमारा प्लस हो जाएगा तो यहाँ पर भी हमारा लिए लास्ट में प्लस हो जाएगा, और बाकी सब ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।